Hello everyone, welcome back to your own channel Study World of Vidya. और आज मैं आप लोगों के लिए फिर से SSC CPO का जो एग्ज़ाम हुआ है 24 नवंबर 2nd Shift में, उसके जीके के क्वेश्चंस लेकर आई हूँ। हालांकि मैं ये वीडियो पहले ही बना चुकी हूँ, लेकिन उस टाइम पर मेरे पास 12 से 15 क्वेश्चन ही आए थे। लेकिन उसके बाद ऋषभ कुशवाहा ने ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चंस कमेंट बॉक्स में लिख दिए हैं और इन्होंने ये भी बोला था कि आप मैम प्लीज़ वीडियो बना दीजिए, और एक दो स्टूडेंट ने और कमेंट किया था कि वीडियो चाहिए, तो मैं यहाँ पर आप लोगों के साथ सारे क्वेश्चंस ऑलमोस्ट लेकर आ गई हूँ। तो चलिए वीडियो की तरफ मूव करते हैं। यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन इन्होंने टाइप किया है वो है, जवाहर डांस किस स्टेट में होता है? तो जवाहर डांस महाराष्ट्र राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट है, 1929 का लाहौर अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो 1929 में जो लाहौर अधिवेशन हुआ था उसके जो अध्यक्ष थे वो थे जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गोवा का एरिया क्षेत्रफल क्या है? तो वो है 3702 वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर इन्होंने बताया था कि जनजाति पर 2 से 3 क्वेश्चंस आए थे, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन टाइप नहीं किए तो मैं यहाँ पर आंसर भी नहीं कर पाऊंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसान का मित्र कौन सा होता है? तो हम सभी जानते हैं जो किसान का मित्र होता है वो होता है केंचुआ। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ यहाँ पर मूव करते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया है, पंजाब, तमिलनाडु, राजस्थान में पानी का इस्तेमाल किस सोर्स से सबसे ज़्यादा होता है? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भौम जल। अच्छा, अब ये आप लोगों को माइंड में क्लिक किया होगा कि ये भौम जल क्या होता है। तो भौम जल का अर्थ उस जल से होता है जो किसी भू स्तर की समस्त रिक्तियों में रहता है, या मिट्टी का वह भाग जिसके बीच में से भूमिगत जल का प्रवाह चल रहा हो, संतृप्त कटिबंध कहलाता है और इस कटिबंध के पृष्ठ भाग को भूमिगत जल तल कहते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम मूव करते हैं। विश्वनाथ आनंद किस गेम से रिलेटेड हैं? हम सभी को ये बहुत ज़्यादा फेमस है तो पता होना ही चाहिए। जो विश्वनाथ आनंद हैं वो शतरंज खेल से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौरभ घोषाल, जोशना चिन्नप्पा किस गेम से रिलेटेड हैं? तो ये स्क्वाश खिलाड़ी हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फवाद मिर्जा किस स्पोर्ट से रिलेटेड हैं? 2019 में उन्होंने अर्जुन अवार्ड जीता था। तो ये जो फवाद मिर्जा हैं ये घुड़सवारी से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इन्होंने बताया था सरोजनी नायडू की कविता का नाम क्या नहीं है, वहाँ पर नहीं पूछा था, तो इस तरह से मुझे नहीं पता कि कौन सा ऑप्शन आया था। तो यहाँ पर जो सरोजनी नायडू की कविता है उन्हें मैंने ले लिया है। तो जो सरोजनी नायडू की कविता है वो है द गोल्डन थ्रेशोल्ड और सेकंड है बर्ड ऑफ टाइम। अगर इसके अलावा कोई और ऑप्शन में आया होगा तो वही उनकी कविता नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्यारह सौ तिरानवे में मोहम्मद गौरी को किसने हराया था? लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि इन्होंने गलत क्वेश्चन बताया है। क्वेश्चन ये होना चाहिए कि ग्यारह सौ तिरानवे में मोहम्मद गौरी ने किसको हराया था? तो यहाँ पर जो हराया था मोहम्मद गौरी ने, वो चंद्रवार के युद्ध में दिल्ली के गहड़वाल वंश के शासक जयचंद को हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से भारत कब वापस आए थे? तो वो 1915 में वापस आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2020 तक जून में गुजरात के सीएम कौन थे? क्वेश्चन इस तरह से घुमा के पूछ लिया गया है, लेकिन क्वेश्चन तो नॉर्मल होना चाहिए कि गुजरात के सीएम कौन है, लेकिन स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाएं, इसीलिए क्वेश्चन में दे दिया है कि जून तक कौन थे, तो वो है विजय रूपानी, अभी भी हैं। नेक्स्ट है, महाराष्ट्र के गवर्नर कौन थे 2020 तक, मतलब यही है, तो वो है भगत सिंह कोश्यारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया अफगानिस्तान की बाउंड्री कितने किलोमीटर टच करती है? तो भारत की सीमा अफगानिस्तान से लगती है, वो भी 106 किलोमीटर तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंसर की थेरेपी में कौन सी रे वर्क करती हैं, कौन सी किरणें वर्क करती हैं? तो वो रेडिएशन किरणें होती हैं। इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं, जिससे कि क्वेश्चन अगर आप लोगों का बन जाता है तो आप लोग नेक्स्ट आने वाले एग्जाम में अच्छे से उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएँ। रेडिएशन थेरेपी को रेडियोथेरेपी भी कहा जाता है। रेडिएशन थेरेपी कैंसर का इलाज करने का ऐसा तरीका है जिसमें रेडिएशन किरणों के माध्यम से कैंसर के सेल्स को समाप्त किया जाता है। रेडिएशन थेरेपी कैंसर के सेल्स को खत्म करने के साथ-साथ कैंसर को शरीर के दूसरे अंगों में फैलने से भी रोकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुई थी? तो पहली जो पंचवर्षीय योजना है वो 1951 में शुरू हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर कब हुआ था? तो फर्स्ट एंग्लो जो सिख वॉर शुरू हुआ था वो हुआ था 11 दिसंबर 1845 को, और कब तक चला था? तो ये चला था 9 मार्च 1846 तक। नेक्स्ट है, लॉर्ड हेस्टिंग ने कौन सा लॉ लगाया था? अब इस तरह से नहीं बता सकते, टाइम दिया होना चाहिए कि उस टाइम पर कौन सा लॉ लगाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर आप लोगों को इसका आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में आंसर ज़रूर करें। नेक्स्ट है, इंडिया में मैंगनीज किस स्टेट में सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो वो पाया जाता है उड़ीसा राज्य में। थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं। भारत देश में उड़ीसा राज्य मैंगनीज के प्राकृतिक भंडार एवं उत्पादन दोनों में प्रथम स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेवी के चीफ कौन हैं जो 30 जून को चेंज हुए हैं? तो वो है admiral Karambir Singh. Next question है, तीजन बाई को पद्म विभूषण किस क्षेत्र में मिला था? तो ये कला क्षेत्र में मिला था। किसने दिया था? राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा हरिकेन किस प्लेयर को कहा जाता है? तो हरियाणा हरिकेन कपिल देव को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, पंजाब राज्य का गठन कब हुआ था? तो पंजाब राज्य का गठन 1 नवंबर 1966 को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, पूर्ण स्वराज का सेशन कब हुआ था? तो ये 1929 लाहौर में हुआ था। नेक्स्ट है, सबसे बड़ी दूसरी दीवार कहाँ पर है? तो ये तो है कुंभलगढ़ में, लेकिन सबसे बड़ी पहली दीवार कहाँ पर है फर्स्ट नंबर की? तो वो है चाइना में। नेक्स्ट है, बिहू ट्राइब किस राज्य से संबंधित है? तो जो बिहू ट्राइब है वो झारखंड राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, हेमिस नेशनल पार्क कहाँ पर है? तो हेमिस नेशनल पार्क लद्दाख में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वर्तमान में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है? कैग कौन है? तो वो है गिरीश चंद्र मुर्मू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1930 में फिजिक्स के क्षेत्र में किस भारतीय ने नोबेल प्राइज जीता था? तो वो जीता था डॉक्टर सी वी रमन ने। क्यों? क्योंकि इन्होंने रमन इफेक्ट की खोज की थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का इकलौता तैरता हुआ पार्क कहाँ पर स्थित है? तो ये मणिपुर में स्थित है। नेक्स्ट है, भारत अपनी सबसे छोटी बाउंड्री किसके साथ शेयर करता है? तो ये अफगानिस्तान के साथ शेयर करता है। यहाँ पर मुझे ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चंस मिल गए थे। ये वीडियो आप लोग अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कर दें, जिससे कि वो लोग भी अपने क्वेश्चंस चेक कर लें। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। एक और चीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं कि यस मैम यही क्वेश्चंस आए थे, जिससे कि जो आने वाले व्यूअर्स होते हैं वो भ्रमित नहीं होते हैं। उन्हें क्या लगता है बाकी के चैनल्स की तरह इस चैनल पर भी फेक क्वेश्चंस डाले गए हैं। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। Thanks for watching.